हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ने वाले हैं Spleen के बारे में। जैसा कि हम जानते हैं कि जो Spleen होता है वो लिम्फॉइड ऑर्गन के तरीके से वर्क करता है। तो अगर Spleen की बात किया जाए तो ये हमारे बॉडी के लेफ़्ट साइड के पार्ट में प्रेजेंट होता है, यानी हमारे डायफ्राम के नीचे प्रेजेंट होता है। अगर उस एरिया की बात की जाए तो उसे हाइपोकॉन्ड्रिक रीजन बोला जाता है। ये हमारे स्टमक के फंडस के पास और हमारे डायफ्राम के नीचे प्रेजेंट होता है। और इसका अगर कलर की बात की जाए तो ये पर्पलिश कलर का होता है। इसकी अगर हम लंबाई और चौड़ाई की बात करें तो ये पर्सन टू पर्सन वैरी करता रहता है, लेकिन एक एवरेज इसका अगर देखा जाए तो इसकी जो लेंथ होती है वो लगभग 12 सेंटीमीटर होती है और इसकी विड्थ यानी चौड़ाई जो है वो लगभग 7 टू 8 सेंटीमीटर होती है और इसकी जो थिकनेस होती है वो अराउंड 2.5 सेंटीमीटर होती है। अगर इसके स्ट्रक्चर की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर जो होता है वो एक ओवल शेप का होता है और इसके ऊपर जो कवरिंग होती है वो इलास्टिक फाइबर की कवरिंग होती है, जिसे हम कैप्सूल कहते हैं। और ये कैप्सूल जो होता है इस Spleen के अंदर इम्बेडेड होता है, जिसे हम क्या कहते हैं, ट्रेबिकुली कहते हैं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये जो आपको दिख रहा है ये ट्रेबिकुली कहलाता है। ये एक्चुअल में करता क्या है कि जो लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं उनको अलग करने का काम करता है। यानी इसके अंदर जो हमारे लिम्फॉइड टिश्यू होते हैं, जिसे हम लिम्फेटिक टिश्यू या फिर रेटिकुलर टिश्यू भी बोलते हैं। अब ये जो टिश्यू होते हैं इसके अलावा इसमें दो चीज़ें और होती है जिसे हम क्या कहते हैं, white pulp and red pulp. Okay, ये जो Red pulp होते हैं इसके अंदर हमारी रेड ब्लड सेल्स प्रेजेंट होती हैं और जो White pulp होता है इसके अंदर हमारी लिम्फोसाइट्स एंड मैक्रोफेजेस प्रेजेंट होते हैं। जो Red pulp होता है इसी के अंदर हमारे जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं उन्हीं का क्या होता है, इसमें ब्रेकडाउन होता रहता है। तो जो White pulp होता है, White pulp काम क्या करता है कि जो भी lymph इसके अंदर आया होता है या जो ब्लड आया हुआ रहता है उनको काम क्या करते हैं कि उनके अंदर जो एंटीजन होता है उनको किल करने का काम करते हैं। अगर देखा जाए तो जिस जिस एरिए में हमारी ये ब्लड वेसल्स प्रेजेंट होती हैं उसके आसपास की जो एरिया होती है उसे ही White pulp बोला जाता है, ताकि जो ब्लड के साथ जो भी एंटीजन उस ब्लड के साथ आए हुए हैं उनको किल करने का काम हमारे White pulp में प्रेजेंट हमारे मैक्रोफेजेस और लिम्फोसाइट्स करती हैं। होता क्या है कि लिम्फोसाइट जो होता है वो बी लिम्फोसाइट एंटीबॉडी का प्रोडक्शन करती है और जो भी एंटीजन होते हैं उनको किल करने का काम करती हैं। इसके साथ साथ ब्लड जो हमारे Spleen में आया हुआ रहता है, हमारे जो एबनॉर्मल आरबीसीज होती हैं या ओल्ड आरबीसीज होती हैं उनको ब्रेक डाउन करने का काम करता है। बाद में फिर ये जो आरबीसी होती हैं जिसको ब्रेक करता है उसको आयरन और बिलिरुबिन में ब्रेक कर देता है। फिर इसे पोर्टल वेन के थ्रू उसे लीवर के पास पहुंचा देता है। और इसका अगर और एक फंक्शन की बात करें तो इसमें स्टोरेज का भी काम करता है। मतलब कि जो भी ब्लड होता है लगभग उसका 300 एम एल जो ब्लड होता है वो हमारे Spleen के अंदर स्टोर रहता है। इमरजेंसी के वक्त या हैमरेज हो जाए या फिर कर, बात कर सकते हैं ट्रॉमा के वक्त, ये ब्लड क्या करता है, रिलीज़ करता है। अब अगर हम इम्यून सिस्टम की बात करें इसमें, तो इसमें टी लिम्फोसाइट और बी लिम्फोसाइट प्रेजेंट होते हैं, जो काम क्या करती हैं कि जो भी एंटीजन आए हुए रहते हैं या फिर जो इस Spleen के अंदर इन्फेक्शन कॉज करते हैं उनको किल करने का काम हमारे मैक्रोफेजेस करते हैं। हालांकि अगर देखा जाए तो Spleen के अंदर जो एफरेंट लिम्फेटिक वेसल्स नहीं होती वो एब्सेंस होती है। इसमें सिर्फ और सिर्फ इफरेंट ब्लड lymphatic वेसल्स प्रेजेंट होती हैं, जिसकी वजह से Spleen की वजह से कोई भी डिजीज़ कॉज नहीं होती। बट अगर इन केस Spleen में किसी वजह से अगर डिजीज़ होती है तो Spleen का जो साइज़ हो जाता है वो इनलार्ज हो जाता है, जिसे हम स्प्लीनोमेगैली बोलते हैं। Spleen का अगर देखा जाए सबसे जो शुरुआत की बात करते हैं कि जब फीटस रहता है तो उस वक्त Spleen क्या करता है, ब्लड का प्रोडक्शन करता है। बॉडी में लॉन्ग बोन या आप कह सकते हैं बोन मैरो का डेवलपमेंट हो जाता है, तो Spleen क्या करता है कि ब्लड के प्रोडक्शन को कम कर देता है। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you.